नमस्कार आप देखने हैं दर्भंगा लैब नियूस मैं रवी कुमार गुगता में महिला की जली लास मिलने के 24 घंटे के अंदर पती सही तीन लोग ग्रेफतार बहादुर्पुर्थाना छेतर के हौशिंग कॉलने इस्थित MIG 87 में जली महिला की लास बरामध होने के 24 घंटे के अंदर पुलिस ने उद्वेदन कर पती सही तीन लोग को ग्रेफतार किया है पती पत्नी पर वैश्या करन करने का दवाव बना रहा था जिसको लेकर दोनों के बीच कहा सुनी हुई थी वही पतनी ने वैश्या वृत्ति के खुलासे करने की धमकी पती को दी थी जिसको लेकर सुक्रवार की देर रात पती एवं पतनी के बीच छड़प हुई थी जिसको लेकर पती ने हत्या कर दी और घड में पड़े समानों को उसके उपर डाल कर आग लगा दी जिसके पस्चा महले के आदमियों को दुरगंद लगी तो पुलीस को सुचना दी स्सपी बावुराम ने बताया कि पतनी कलपना गुपता जो मुक्फुल हाइट निवडी पाल दक्षिन पार्ट माधोपुर नौर्थ 24 पस्चमी बंगाल की है रहने वाली कलपना गुपता नाचने गाने क कार करती थी उसी क्रम में उसके पती भी नाचने गाने का कार करता था दोनों के बीच साधी हो गई थी जिसके बाद उनके पडिवारवारे उनको रखने से नकार कर दिये थे जिसके बाद वो यहां दर्भंगा हौसिंग कॉल्ली में आकर के रह रही थी साधी के बाद जब नहीं रहन होने के कारण एक सप्ता पुर्व विरोजाने मकान खाली करवा लिया था। उसके बाद बहादुरपूर थाना छेत्र के हासी कॉनली स्थित MIG 87 में किडाये पर वे लोक रहने लग गये थे। इस दोरान कई ग्रहक के रूप में लोगों का आना जाना वहां हो गया था जिसका विरोध पतनी कलपना गुपता कर रही थी। प्रियर रंजन सिंग उर्फ छोटू सिंग जो बहादुर थाना छेत्र के रहने वाले जाते हैं सुक्रवार की देर साम गुलाब छोटू सिंग एवं गुलाब के मामा संभू पासवान ने कलपना के साथ में रखे कपड़ों को उससे लपेट कर उसका जला दिया गया एवं जान ले लिया गया एससपी बावुराम ने बताया कि पैर के एफ एसल टीम के ले गई जांच के रिपोर्ट के अनुसार कुछ बताया जा सकता है कि वह मिर्तिव कैसे हुई है या असपश नहीं हुआ है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मुल्टी ब्रांड मेंस्वेर शोरूम सुभाश चौक दर्भून